नमस्कार, मैं doctor Anita Raisinghani associate professor E F M government college Kekri, आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है भूमि सुधार, LAND REFORMS IN INDIA की बात हम करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि भूमि सुधार है क्या। भूमि सुधार एक विस्तृत धारणा है जिसमें सामाजिक न्याय की दृष्टि से जोतों के स्वामित्व का पुनर्वितरण और भूमि के इष्टतम प्रयोग के दृष्टि से खेती किए जाने वाले जोतों का पुनर्गठन सम्मिलित होता है। नोबेल पुरस्कार प्राप्त महान अर्थशास्त्री प्रोफेसर गुन्नार मिडल के अनुसार भूमि सुधार व्यक्ति और भूमि के संबंधों में नियोजन और संस्थागत पुनर्गठन है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश के अधिकांश कृषि क्षेत्र में वास्तविक काश्तकार और भूमि के स्वामी के बीच मध्यस्थों की एक ऐसी बड़ी सेना विद्यमान थी। इनके कारण जहाँ एक ओर काश्तकार की भूमि की उपज का बड़ा भाग मध्यस्थों को देना पड़ता था, वहीं दूसरी ओर इन पर पूरी तरह आश्रित था। भूधारण की उसकी कोई गारंटी नहीं दी जाती थी और लगान की दरों में भी निश्चितता नहीं थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जोतने वाले को भूमि के नारे को वास्तविकता में बदलने के लिए भूमि सुधार किए गए। सबसे पहले उत्तर प्रदेश के लिए भी कानून बनाया गया था भूमि सुधार का। अब आता है महत्वपूर्ण पॉइंट चैप्टर का कि भूमि सुधार के क्या उद्देश्य हैं, क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो सबसे पहला उद्देश्य है कि भूमि व्यवस्था संबंधी सुधार हेतु स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सरकार द्वारा निर्णय लिया गया, जिससे मूलतः निम्न उद्देश्यों की प्राप्ति की आशा थी कि कृषि क्षेत्र में विद्यमान संस्थागत विसंगतियों को दूर करना और इसे तर्कसंगत और आधुनिक बनाने का कार्य, जैसे जोतों का आकार सही हो, भूमि स्वामित्व, भूमि का उत्तराधिकार, काश्तकार की सुरक्षा, आधुनिक संस्थागत संस्थागत सहायता और आधुनिकीकरण आदि पर ध्यान दिया जाना था। आर्थिक असमानता को समाप्त करना था, जिससे सामाजिक समानता को प्राप्त कर लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना की जा सके। इसी तरीके से कृषि उत्पादन में वृद्धि कर आत्मनिर्भरता प्राप्त करना भी इसका एक उद्देश्य था। साथ ही साथ गरीबी उन्मूलन और लोगों में सामान्य मान्यताएँ प्रदान करने का भी भूमि सुधार का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य रहा है। अब आते हैं महत्वपूर्ण पॉइंट की भूमि सुधार की क्या आवश्यकता है। तो भारत में भूमि सुधारों की आवश्यकता इन कारणों से महसूस की गई थी। सबसे पहला है कि स्वतंत्रता के समय देश में कृषि पदार्थों की भारी कमी थी, अतः कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए भूमि सुधार कार्यक्रम आवश्यक है। सामाजिक न्याय और समानता के विकास के लिए सुधार कार्यक्रम द्वारा एकत्रित भूमि को भूमिहीनों में वितरित करने का कार्य किया गया। इसी के साथ ही औद्योगिक क्षेत्र में अनेक उद्योगों के लिए कच्चा माल भूमि से ही प्राप्त होता है। भूमि सुधारों की आवश्यकता पर बल देते हुए डॉक्टर राम राधा कृष्ण कमल मुखर्जी ने अपनी पुस्तक इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स ऑफ इंडिया में लिखा है कि वैज्ञानिक कृषि अथवा सहकारिता को हम कितना भी अपना लें, पूर्ण सफलता हमें तब तक नहीं मिलेगी जब तक कि हमें भूमि व्यवस्था में वांछित सुधार नहीं कर देते। प्रोफेसर सैमुअल्सन के अनुसार सफल भूमि सुधार के कार्यक्रमों ने अनेक देशों में मिट्टी को सोने में बदल दिया है। इसी के साथ ही साथ जो है भूमि सुधारों का स्वरूप क्या है उसको भी हम इस चैप्टर के अंतर्गत पढ़ेंगे कि हम सुविधा के अनुसार भूमि सुधारकों को इन शीर्षकों में समीक्षा कर सकते हैं कि पहला जो स्वरूप रहा कि वो मध्यस्थ वर्ग का उन्मूलन किया गया, जोतों की उच्चतम सीमा का निर्धारण किया गया, काश्तकारी सुधारों में लगान का नियमन, भू निर्धारण की सुरक्षा, काश्तकारों का पुनर्गठन, भूमिहीन कामगारों को भूमि प्रदान करना आदि कार्य किए गए। इसी तरीके से कृषि का पुनर्गठन भी किया गया, जिसमें चकबंदी, भूमि के प्रबंधन में सुधार, सहकारी कृषि आदि का कार्य किया गया। अब इन स्वरूप को हम डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले जमींदारी तथा मध्यस्थों का उन्मूलन किया गया। भूमि सुधार व्यवस्था को सर्वप्रमुख कार्य जमींदारी थी या मध्यस्थों का उन्मूलन करना था। उत्तर प्रदेश जन्मा उत्तर प्रदेश में सर्व सबसे पहले जमींदारी उन्मूलन का कानून बनाया गया और उसका पालन करने में ये सबसे अग्रणी राज्य था, जहाँ एक विधेयक सात जुलाई 1949 को प्रस्तुत किया गया, जो चौदह सोलह जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन को पास भी हो गया। क्रमशः बम्बई और हैदराबाद में 1949 forty nine fifty, Madhya Pradesh और आसाम में 1951, उड़ीसा, पंजाब और राजस्थान में 1952 में, हिमाचल, कर्नाटक और पश्चिमी बंगाल में nineteen fifty nineteen fifty four fifty five में अधिनियम पारित किए गए। देश के लगभग सभी राज्यों में जमींदारी, जागीरदारी, नामण नामदार आदि मध्यस्थों के भूमि अधिकारों को समाप्त किया गया। इन मध्यस्थों के पास देश की लगभग 40 प्रतिशत से अधिक कृषि भूमि का अधिकार था। इनकी समाप्ति से देश के लगभग दो करोड़ से अधिक किसानों को लाभ पहुँचा है और उन्हें भूमि में स्थायी और पैतृक अधिकार मिल पाए हैं। अब अगर हम दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट देखें तो जोतों की उच्चतम सीमा का निर्धारण इसमें किया गया। भूमि सुधार कार्यक्रमों का प्रमुख ध्येय जोतों की उच्चतम सीमा का निर्धारण करना था। इस कार्य को करने की आवश्यक आवश्यक होने के कारण प्रथम रूप में भविष्य में जोतों के आकार में वृद्धि को रोकना था और दूसरी बड़ी जोतों के अतिरिक्त भूभाग को लेकर के उनको भूमिहीन किसानों में वितरित कर सामाजिक न्याय प्रदान करने का भी कार्य था। इसी तरीके से उच्चतम जोत सीमा का निर्धारण के क्या लाभ लाभ थे? उच्चतम जोत सीमा निर्धारण के लाभ कई सारे थे और वो निम्न प्रकार हैं। जैसे उच्चतम जोत सीमा का निर्धारण से भूमि के आसान, असमान वितरण को एकत्रित कर वांछित लोगों में बांटा गया। भूमि अधिकार की प्राप्ति के से राजनीतिक जागृति और समाजवादी अर्थव्यवस्था के निर्माण में सबलता, स्वतंत्रता प्राप्त हुई। इसी तरीके से मध्य और छोटी जोतों के सही आकार से लोगों में समानता का वातावरण बना और जो सहकारी कृषि का आधार भी बना। मध्य और छोटे जोतों, जोत श्रम प्रधान होते हैं, जो मशीनीकरण पर अंकुश लगा करके रोज़गार वृद्धि का द्योतक होते हैं। उच्चतम जोत की सीमा व्यक्ति के पास भूमि की उपलब्धता को कम करता है, जिस कारण गहन कृषि को प्रोत्साहन मिलता है। उच्चतम जोत की सीमा केंद्रीकरण की प्रवृत्ति को हतोत्साहित करती है। इसी के साथ उच्चतम जोत सीमा का सबसे बड़ा लाभ कृषि भूमि के अपव्यय को रोकना है। बड़ी जोत में कुछ न कुछ भूमि कृषि कार्य से विरत रह जाती है, जबकि ज्योति, छोटी जोत अगर है तो संपूर्ण भूमि का उपयोग अच्छी तरह हो पाता है। इसी के साथ ही साथ जो है भूमि सुधारों के स्वरूप में हम इस चीज़ को देखते हैं कि उच्चतम जोत सीमा से हानियाँ भी रही हैं। उच्चतम जोत सीमा निर्धारण के विपक्ष में तर्क दिए जा सकते हैं और जो इसकी अवगुण या हानि है वो निम्नानुसार हो सकते हैं कि कृषि का वृहद रूप से उपयोग न हो पाना, जिस कारण मशीनीकरण और उच्च तकनीकी ज्ञान का लाभ नहीं मिल पाता है। इसी तरीके से शहरी क्षेत्र में भूमि की उच्चतम सीमा नहीं होना और कृषि में भूमि की उच्चतम सीमा विषमता को पैदा करता है। भूमि की उर्वरता एवं सिंचाई की भिन्नता के साथ उसकी कोटि भी कई प्रकार की है। इस कारण सभी क्षेत्रों में कृषि भूमि की एक सी उच्चतम सीमा निर्धारण व्यवहारिक रूप में सही नहीं है। ऐसी आशा थी कि भूमिहीन लोगों के एकत्रीकृत भूमि का वितरण कर सामाजिक न्याय की स्थापना की जाएगी, जबकि एकत्रित भूमि को की मात्रा कम या अपेक्षित लोगों की अधिक संख्या के कारण उनकी समस्या का उचित समाधान नहीं किया जा सका है अभी तक। इसी के साथ ही साथ जो है भूमि सुधारों के स्वरूप में हम इन चीज़ को भी इम्पोर्टेंस देते हैं कि काश्तकारी व्यवस्था में सुधार किया गया कि काश्तकारी व्यवस्था में भूमि का स्वामी स्वयं कृषि न करे, अन्य किसानों को पट्टे पर देता था, प्रतिफल में किराए या लगान लेता था। पट्टेदार किसान भी कहीं कहीं आगे इसे अन्य किसानों को पट्टे पर दे देते थे। काश्तकारों का निम्न स्वरूप उस समय में दिखाई देता था कि स्थायी काश्तकार स्थायी काश्तकार वे थे जिन्हें भूमि से बेदखल नहीं किया जा सकता था, परंतु जमींदार लगान में वृद्धि कर सकता था। इसी तरीके से कुछ ऐच्छिक काश्तकार होते थे। ये काश्तकार वो होते थे जिन्हें जमींदार कभी भी भूमि से बेदखल कर सकता था। इसी तरीके से उप काश्तकार भी यहाँ रहे हैं कि काश्तकार किसान जिन किसानों को पट्टे पर भूमि देते थे वे उन्हें उप काश्तकार को कहते थे। इनकी स्थिति अत्यंत दयनीय थी। इन्हें तो कभी-कभी लगान उपज का दो तिहाई तक भी देना पड़ जाता था। तो ये वाला जो है एक ड्रॉबैक कह सकते हैं इसका। भूमि सुधार के स्वरूपों में हम काश्तकारी व्यवस्था में सुधार के लिए कार्य किए गए और सुधार का मुख्य उद्देश्य रखा गया था कि काश्तकारों को भूमि पर कानूनी रूप से स्थायी अधिकार प्रदान करना था।
और साथ ही बीमार और अपंग, विधवा और सैनिक आदि या असमर्थ जो लोग थे, उनको स्वयं खेती नहीं कर सकते थे, उनको पट्टे पर प्रदान करने की छूट देना था। शोषणात्मक कार्यों पर रोक हेतु जमींदारी अधिनियम में काश्तकारी व्यवस्था में निम्न सुधार भी किए गए। सबसे पहले तो लगान का नियमन किया गया। लगान नियमन कानून लागू होने से पूर्व पट्टेदार उपज का आधे से अधिक भाग भूमि स्वामी को लगान के रूप में दे देते थे। प्रथम योजना में इस संदर्भ में नियमन बनाए गए जो सामान्य और सामान्य बीस से पच्चीस प्रतिशत से अधिक न मतलब इससे ज़्यादा जो है लगान नहीं ली जा सकती थी। विभिन्न राज्यों के संदर्भ में सिंचित, असिंचित क्षेत्र या शुष्क भूमि को भी जो है अलग अलग क्लासिफाइड किया गया था। इसी तरीके से भू सुरक्षा, भूधारण की सुरक्षा भी इसमें ली गई कि काश्तकारी व्यवस्था में महत्वपूर्ण कार्य पट्टेदारों को पट्टे की सुरक्षा प्रदान करने के संदर्भ में उठाया गया था। बड़े पैमाने पर पट्टेदारों द्वारा बेदखली पर रोक लगाई गई और भूमि की एक न्यूनतम सीमा पट्टेदारों के पास अवश्य रहनी चाहिए तो उसके लिए जो है रहने दी गई। कुछ राज्यों में पट्टेदारों की अन्य भूमि दिलाने का उत्तरदायित्व भी लिया गया था। इसी के साथ इसके स्वरूप में ही और भी हम कुछ तथ्यों को पढ़ेंगे कि काश्तकारों को भूमि का स्वामित्व तीन प्रकार से दिया गया। जो काश्तकार दूसरों की भूमि जोत रहे थे, स्वयं की भूमि का स्वामी घोषित कर दिए गए। इनमें ज़मीन के मालिक को मुआवजे देने को कहा गया। न देने पर सरकार ने वसूली का उत्तरदायित्व लिया। यह व्यवस्था गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान में की गई। इसी के साथ सरकार ने स्वयं भूमि का मुआवजा मालिकों को प्रदान किया और काश्तकारों से बाद में किश्तों में लिया गया। यह व्यवस्था दिल्ली में की गई थी। इसी के साथ ही सरकार ने कामगारों से सीधा संपर्क बनाया और उन्हें दो विकल्प दिए गए। प्रथम यह विकल्प दिया कि वह भूमि का पूरा मूल्य देकर स्वामित्व के अधिकार प्राप्त कर लें और द्वितीय सरकार को लगान देते रहें। इस प्रकार की व्यवस्था को केरल और उत्तर प्रदेश में लागू किया गया था। इसी तरीके से इसके अंतर्गत काश्तकारों का पुनर्ग्रहण भी किया गया कि सभी राज्यों में काश्तकारों को भूधारण अधिकार प्रदान करने के लिए कानून बनाए गए। इसके अंतर्गत काश्तकार जो आठ से दस वर्ष से खेती कर रहे थे, उन्हें ज़मीन पर स्वामित्व का अधिकार भी दिया गया। लगभग एक करोड़ चौदह लाख काश्तकारों को 1.5 करोड़ एकड़ भूमि पर स्वामित्व प्रदान किया गया। इसी के साथ ही साथ जो है भूमिहीन कामगारों को भूमि प्रदान करने का कार्य भी इसमें किया गया कि उच्चतम सीमा के कारण प्राप्त न होने वाली भूमि और ग्रामदान आंदोलन के द्वारा बड़े भूमि स्वामियों से प्राप्त भूमि को भूमिहीन श्रमिकों में वितरित किया गया ताकि भूमि संबंधी असमानता को दूर किया जा सके। कृषि का पुनर्गठन, भूमि सुधार कार्यक्रमों के अंतर्गत कृषि का पुनर्गठन किया गया। इसके लिए कई सारे उपाय भी किए गए थे और क्या-क्या उपाय किए गए थे उनको भी हम पढ़ेंगे।
कि चकबंदी का कार्य किया गया कि चकबंदी वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत किसान के इधर उधर बिखरे हुए छोटे भूमि के बदले में उसी किस्म की भूमि के लिए एक स्थान पर प्रदान कर कर दी गई। और चकबंदी दो प्रकार की की है, एक तो ऐच्छिक चकबंदी, यह लोगों की इच्छा पर है, बड़ौदा रियासत द्वारा 1921 में आरंभ की गई थी। दूसरी थी अनिवार्य चकबंदी, यह चकबंदी कानूनी रूप में अनिवार्य रूप से लागू की जाती है। इसकी शुरुआत 1928 में आंशिक चकबंदी के रूप में मध्य प्रदेश में हुई थी। नौ राज्य आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड, तमिलनाडु और केरल में चकबंदी कानून नहीं है, बल्कि सभी राज्यों में चकबंदी कानूनों के अंतर्गत चकबंदी की जा रही है। पंजाब और हरियाणा में चकबंदी का ये का ये कार्य पूर्ण है और उत्तर प्रदेश में भी नब्बे प्रतिशत कार्य पूर्ण किया जा चुका है। इसी के साथ ही साथ जो है भूमि के प्रबंध में सुधार की बात भी इसमें कही गई कि भूमि सुधार कार्यक्रम की सफलता भूमि रिकॉर्ड और दस्तावेजों के अद्यतन बनाने से है और इस संदर्भ में व्यवस्था हो रही है कि समस्त भूमि सुधार कानूनों को नौवीं अनुसूची में शामिल किया जा चुका है। केंद्रीय आयोजना के अनुसार के अंतर्गत जो है भूमि रिकॉर्डों का बारहवीं योजना के अंत तक सभी जिलों में पूर्णतया कंप्यूटरीकरण करने का कार्य किया जा रहा है। बंजर भूमि का उपयोग, उन्नत पैदावार वाले बीजों का प्रयोग, कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग आदि के द्वारा भूमि का कुशल प्रबंधन भी किया जा रहा है। इसी के साथ ही साथ जो है सहकारी कृषि की भी बात इसमें की गई कि सहकारी कृषि का आशय किसानों के द्वारा सहकारिता के सिद्धांतों के आधार पर संयुक्त रूप से कृषि करना है, जो हमारे ग्राम स्वराज्य का अवलंबन था। देश में भूमि सुधारों का अंतिम लक्ष्य सरकारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था की स्थापना करना है। इससे छोटे छोटे किसान आपस में मिलकर बड़ी जोत के सभी लाभों को प्राप्त करते हुए नवीन तकनीकी ज्ञान के आधार पर गहन कृषि करते हैं। लाभ का वितरण भूमि की हिस्सेदारी और परिश्रम को मिलाकर किया जाता है। पंचायत, पंचवर्षीय योजना में भूमि के छोटे छोटे टुकड़ों को देखते हुए सहकारी खेती पर काफ़ी ज़ोर दिया जा रहा है और सरकारी खेती के भी चार तरीके थे और चार तरीकों से काम किया जा रहा था कि काश्तकार सहकारी खेती थी, सामूहिक सहकारी खेती थी, उन्नत सहकारी खेती थी और संयुक्त सहकारी खेती जो है इसमें ली गई थी। अब आज़ादी मिलने के बाद अगर हम इसका आलोचनात्मक मूल्यांकन करें कि भूमि सुधार कार्यक्रमों का आलोचनात्मक मूल्यांकन हम करेंगे कि भाई किस तरीके से ये कार्यक्रम कितने सफल रहे या कितने असफल रहे तो सबसे पहले ये बात करेंगे कि आज़ादी मिलने के बाद से भूमि सुधार कार्यक्रम जिनके अंतर्गत जमींदारी उन्मूलन, जोतों का उच्चतम सीमा का निर्धारण, काश्तकारी उन्मूलन।
लगान का नियमन, सहकारी कृषि, चकबंदी और पट्टे की सुरक्षा जैसे कार्य किए गए, जिनके आधार पर भूमि सुधार कार्यक्रमों की प्रशंसा भी की जाती है। जैसा कि संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमि संबंधी रिपोर्ट में उल्लेख है कि भारत में भूमि सुधार के हाल के अधिनियम संख्यात्मक दृष्टि से सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। इतने अधिनियम कहीं भी कहीं भी नहीं बनाए गए हैं। अधिनियम लाखों करोड़ों कृषकों पर प्रभाव डालते हैं और भूमि के विशाल क्षेत्रों को अपने दायरे में सम्मिलित करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होने पर भी भूमि सुधार कार्यक्रमों की प्रगति धीमी रही है। प्रोफेसर दांतवाला का मत है कि अब तक भारत में जो भूमि सुधार हुए हैं या निकट भविष्य में होने वाले हैं, वे सभी सही दिशा में हैं, लेकिन क्रियान्वयन के अभाव में इसके परिणाम संतोषजनक नहीं रहे हैं। भूमि सुधार कार्यक्रमों की कोई सफलता रही तो इसी धीमी गति के रूप में कुछ कमियाँ भी इंगित होती रही हैं। भूमि सुधार कार्यक्रमों का प्रभाव जो है वो भी हम देखेंगे कि भूमि सुधार कार्यक्रमों का सकारात्मक पक्ष, जिसे हम इन कार्यक्रमों का प्रभाव भी कह सकते हैं, निम्नवत रहे हैं। अब खेती करने वाले किसान और सरकार में सीधा संबंध स्थापित हो गया है। भूमि की मालगुजारी सीधे सरकार के पास जमा करता है। किसानों को भूमि पर स्थायी अधिकार प्राप्त हो गए। परिणाम स्वरूप ये हुआ कि उपज वृद्धि हेतु किसानों द्वारा भूमि पर स्थायी सुधार कार्यक्रम भी शुरू किए जाने लगे। जमींदारी प्रथा के अंत होने से बेगारी और नौकरी जैसे शोषण गतिविधियों ने इससे किसानों को मुक्ति मिल गई और किसानों को भूमि स्वामित्व मिला, जिसके कारण वह उनमें स्थायी सुधार लागू कर अधिक परिश्रम करने लगे और फलस्वरूप जो है कृषि उपज में भी तेज़ी से वृद्धि होने लगी। इसी के साथ काश्तकार और जमींदार एक ही स्तर पर आ गए। इससे समाज में समता की भावना का विकास हुआ। लोग आपस में मिलकर सहकारिता के सिद्धांतों के अनुरूप सहकारी कृषि को बढ़ावा मिला। चकबंदी के परिणाम स्वरूप बिखरे खेतों को एकीकृत किया गया और जहाँ वह कृषि कार्य हेतु एक साथ नवीन तकनीक के कारण भूमि का उचित और न्यायपूर्ण वितरण हो सका। ग्रामीण व्यवस्था में एक नवीन परिवर्तन आया। समाज के उस वर्ग को भी ज़मीन उपलब्ध हुई जिसके पास केवल मजदूरी का कार्य था। लोगों को आवास हेतु ज़मीन प्रदान की गई और लगान के रूप में सरकारी राजस्व में भी वृद्धि हुई। बेकार पड़ी हुई भूमि पर का समाज के वंचित वर्ग में वितरण भी हुआ और सामंतवादी व्यवस्था का अंत हुआ। किसानों के सामाजिक और आर्थिक स्तर में न्यूनतम परिवर्तन भी आया। इसी तरीके से जो है भूमि सुधार कार्यक्रमों की कमियाँ क्या रही, इनको भी हम देखेंगे कि भूमि को सुधार कार्यक्रम बड़ी तत्परता से लागू हुए, परंतु अवलोकन करने के, करने से इसमें कई कमियाँ भी पता चलती हैं, जैसे भूमि सुधार कार्यक्रमों का प्रभावी क्रियान्वयन नहीं हो सका। प्रोफेसर गुन्नार मिडल ने कहा है अपने पुस्तक एशियन ड्रामा में लिखा है कि भूमि सुधार का कानून जिस ढंग से क्रियान्वित किए गए, उनसे सामान्यतः उन कानूनों की भावनाओं और अभिप्रायों को हताशा, हताश ही होना पड़ा है। लोगों, जमींदारों द्वारा काश्तकारों को बेदखल कर खुद काश्तकार बनने के लिए भूमि का पुनर्ग्रहण किया गया। उच्चतम जोत की सीमा से बचाव हेतु जोतों का अनियमित और अवैधानिक हस्तांतरण हुआ। जमींदार, राजनेता, प्रशासनिक अधिकारियों को गठजोड़ बनाकर इसमें पूर्व में ही और तथाकथित रूप में एक ही थे। उन्होंने कानून की अवहेलना के साथ ही साथ भूमि संबंधी रिकॉर्डों में भी परिवर्तन किया। भूमि संबंधी प्रलेख अपूर्ण थे, जिससे स्वामित्व निर्धारण करने में कठिनाई आई और भूमि सुधार संबंधी कानून को जमींदारों द्वारा कानून की खामियों का लाभ उठाना पड़ा। भूमि सुधार कार्यक्रमों की एक रूपता का अभाव भी इसमें हमें देखने को मिला और यह कार्यक्रम जैसे चकबंदी, उच्चतम जोत सीमा का निर्धारण का कानून या सहकारी कृषि आदि को एक साथ लागू नहीं किया गया। भूमिहीन किसानों या छोटे काश्तकारों को भूमि के स्वामित्व प्रदान करने के साथ ही साख और वित्त की उपलब्धता भी उपलब्ध नहीं करवाई गई। तो ये भी इसका एक बड़ा ड्रॉबैक रहा। भूमि सुधार कार्यक्रमों की सफलता के लिए कुछ सुझाव भी हैं और सबसे पहला सुझाव है कि भूमि सुधार कार्यक्रमों को प्रभावी रूप से अपनाने के लिए, सफलता के लिए निम्न कार्य आवश्यक थे कि पहला था भूमि संबंधी रिकॉर्डों की पूर्णतया नवीनीकरण किया जाए, साथ ही सरल सुलभता हेतु पूर्णतया कंप्यूटरीकृत किया जाए, एक अच्छी प्रशासनिक तंत्र का निर्माण किया जाए, भूमि सुधार कार्यक्रमों से संदर्भित स्पेशल अदालत स्थापित की जाए जहाँ गरीब लोगों को निःशुल्क न्याय प्रदान किया जाए, साथ ही यह त्वरित निर्णय किए जाएँ कि किसानों को भूमि की में स्थायी विकास हेतु साख और वित्त की सरलता उपलब्ध सुनिश्चित की जाए। खेतीहर मजदूर और बटाई वाला को भी भूमि सुधार कार्यक्रमों के क्रियान्वयन में शामिल किया जाना चाहिए। भूमि सुधार कार्यक्रमों का समयबद्ध रूप में क्रियान्वयन किया जाना चाहिए और भूमि सुधार कार्यक्रमों का प्रचार प्रसार के साथ साथ इसकी प्रक्रिया को और अधिक सरल बनाया जाना चाहिए। तो ये भी इसमें एक बड़े जो है कार्य किए जा सकते हैं। धन्यवाद, thank you.
एक मिनट सर, एक मिनट थोड़ा सा बताओगे किस तरह से? नो पे कर दिया मैंने सर। नो पे करके सर्च कर हाँ सर। हाँ वो अब एक्टिव आ रहा है सर ग्रीन से।